How to recover Facebook account without code. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने Facebook के अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं, वो भी बिना किसी कोड के। ठीक है, तो आप दोस्तों कोई भी कोड वगैरह का यहाँ पर दोस्तों झमेला नहीं करना चाहते, कोई भी यहाँ पर दोस्तों कोड का प्रोसेस आप जो है फॉलो नहीं करना चाहते, तो कौन सा कौन सा प्रोसेस आपको यहाँ पर मिलेगा वो दोस्तों मैं आपको शो करके बताऊंगा और रिकवर करने का तरीका भी यहाँ पर मैं आपको शो करके बताने वाला हूँ। ठीक है, तो उसके लिए दोस्तों वीडियो को अंत तक देखें, जो भी प्रोसेस है उसको फॉलो करें, तभी आपका Facebook अकाउंट रिकवर होगा। क्योंकि दोस्तों Facebook अकाउंट जो है उसको रिकवर करने के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो ऑप्शन है वो बिल्कुल भी नहीं मिलते हैं। तो इसीलिए दोस्तों मैं आपको हमेशा सजेस्ट करता हूँ, यदि आप Facebook अकाउंट यूज़ करते हैं तो दोस्तों काफ़ी होशियारी से आपको यूज़ करना होगा। यदि दोस्तों आपके पास काफ़ी ज़्यादा फ्रेंड्स है आपके Facebook पर और दोस्तों आप कोई भी ऐसा गलती कर बैठे तो Facebook अकाउंट आपके हाथ से लॉस्ट भी हो सकते हैं। ठीक है, क्योंकि दोस्तों इतना आसान नहीं होते रिकवर करने का तरीका वगैरह। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और सबसे आसान जो प्रोसेस है उनको हम देख लेते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों यदि आपको ऑनलाइन से पैसा कमाना है तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है। तो चलिए Facebook ओपन करते हैं यहाँ पर। तो अभी दोस्तों Facebook का लॉगिन पेज आपको ओपन कर लेना। उसके बाद फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक करके यहाँ अपना जो नंबर है उसको ऐड कर देना है। ठीक है, अपना जो मोबाइल नंबर है उसको ऐड करना है, eight four one three eight two five nine eight five. तो फिलहाल तो यहाँ पर आपको सर्च में क्लिक करना होगा। सर्च में क्लिक करने के बाद आपका अकाउंट आपके पास आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर कौन सा कौन सा ऑप्शंस आपको मिल रहा है। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन ही नहीं है Facebook को रिकवर करने के लिए, सिर्फ दो ऑप्शन है, एक है कॉन्फर्म वाया एसएमएस और दूसरा है कॉन्फर्म वाया ईमेल। ठीक है, तो आप दोस्तों ये प्रोसेस यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आप ईमेल ऐड कर रखा है तो ईमेल के मदद से आप जो है रिकवर कर सकते हैं। ठीक है, तो ईमेल या तो फिर फ़ोन नंबर दोनों में से कोई भी आपको एक इस्तेमाल करना होगा। वेरिफिकेशन कोड का यूज़ आपको करना ही होगा यदि आपको रिकवर करना है आपका अकाउंट। ठीक है, ऐसा नहीं कि आ, मैं वेरिफिकेशन कोड यूज़ नहीं करूँगा, तो आपको वेरिफिकेशन कोड तो यूज़ करना होगा, तो ईमेल के थ्रू आप यूज़ कर लीजिएगा। तो उसके बाद हम यहाँ पर बैक करते हैं। तो बैक करने के बाद दोस्तों जिस भी ईमेल पे आपने लिंक बनाया हुआ है Facebook को, तो उस ईमेल पर जाइए। ठीक है, तो ये हो गया मेरा ईमेल।
तो अभी जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए दोस्तों, यहाँ पर एक सेटिंग आना बाकी है, ऑल इनबॉक्सेस। तो उसमें जाके दोस्तों आपको चेक करना है Facebook का वेरिफिकेशन Code, ठीक है। Password reset request for your, तो ये वाला नहीं है, ये तो गूगल का रीसेट ऑप्शन है। तो आप देख सकते हैं ये है Facebook का वेरिफिकेशन Code, ठीक है, 928707। तो इस Code को जो है दोस्तों आपको यहाँ Facebook पर ऐड करना है, ठीक है। क्या था, 9287 और 07। तो आपको यहाँ पर वेरिफिकेशन Code जो है ऐड कर देना है, कंटिन्यू पर क्लिक करना है, न्यू पासवर्ड सेट करना है। न्यू पासवर्ड सेट करने के बाद दोस्तों आपको रिकवर कर लेना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर ऐड करते हैं 928707, 928707। अभी नेक्स्ट कंटिन्यू पर क्लिक करें तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको बताया जा रहा है keep me log in, keep me log out, ठीक है। जो भी आप चाहिए यहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करें और न्यू पासवर्ड यहाँ पर ऐड कर दीजिए। तो न्यू पासवर्ड आप जैसे ही ऐड करोगे कंटिन्यू पर दबा दीजिए और आपका अकाउंट यहाँ पर रिकवर हो जाएगा, ठीक है। तो बस दोस्तों यही है प्रोसेस, इसको आप यदि फॉलो कर लोगे तो आपका अकाउंट रिकवर हो जाएगा, ठीक है। तो वेरिफिकेशन Code आपको चाहिए, नंबर पे चाहिए या तो फिर ईमेल अकाउंट पे चाहिए, दूसरा ऑप्शंस नहीं है। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। यदि आपको इसके रिगार्डिंग पर और कोई दिक्कत है तो आप हमें Twitter पर मैसेज करके बता सकते हैं या तो फिर comment डाउन करके पूछ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.